आंखों में एक सपना था, जोस्ता, जुनून था, कुछ कर दिखाने का लेकिन जमाने ने कुछ एसा चाहा कि आस्मान से नीचे पटक दिया एक वो कावत है ना कि आस्मान से गिले और खजूर पर लटके लेकिन सरकार कोई ऐसे सिद्धी तो लाये कि उसे जो खजूर पर लटके हैं उसको नीचे उतार सके लेकिन दूस्तूं यहाँ मैं बात कराँ रीट प्याटियों के साथ बड़ा अन्याय हो रहा है अन्याय यह हो रहा है कि उन्होंने बहुत ज़्यादा यहां सपने संजोए थी और कुछ करने के लिए कुछ चहती और आस्मान में उड़ रहे थे लेकिन उन्हें की सरकार को ये बात गलत लगी और उन्होंने पंगी है उकार दी जी अमित्रों मैं आज बात करा हूँ रीटे जो 2020 में आज़ित होगी उसके पाठी करम के समन्द में दोस्तों जो इसका पाठी करम है उसको लेकर आज से दो दिन पले एक न्यूजाई की पाठी करम के समन्द में 28 फरोरी को बेटे होगी पहले काग है विधार्टियों को लुआने के लिए कि आपके जो ये यानि की आपका सिलेवे से उपंदरा दिन के अंदर है वो त्यार कर दिया जाएगा लेकिन दूस्तों इससा कुछ भी नहीं हुआ और इस बच्चे के जीसे इस्तती है वो बन गए याँ पे साफ जाиейर हो रही होगी आपकी इस बच्चे की तरह आपकी इस्तती है और रह गई है यानि कि जो सरकार हुष ने कई काभी नहीं छोड़ा और इस बच्चे की स्तितिक तरह अपने को लटका के है वो यहाँ पे छोड़ दिया है तो इसे हैं वो विधारती जो काफी लंबे वक्ष इंजार कर रहे थे रीट का रीट आ गई लेकिन अब इसके सिलेवस का इंजार कर रहे थे लेकिन सरकार ने एक बार लोगाने के लिए वादा किया कि 15 दिन में सिलेवस त्यार हो जाएगा लेकिन अभी तक शिलेवस त्यार ने हो रहा और अब कर रहे की एक महिनी बाद में आपका शिलेवस है वो त्यार होगा साथ में बड़ा दोका है इसके खिलाब हम आवाज उठाएंगे आप एदिस साथ में हो तो आप अपने नम्मर एक बार कमेंड जरूर लिखे और जल से जल से तेलेवेस कोशित कराने में हमारी आप मदद करें दोस्तूं यह जीट के पिडित्तों की आवाज है और आवाज को आप पुलंद अवशी करें और इस वीडियो को आप ज्यादा ज्यादा सेर करें धन्यवाद